नमस्कार दोस्तों, Sahitya Samadhan के मंच से मैं डॉ. रीता गौड़ आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों, पिछले सत्र में हमने सुमित्रानन्दन पन्त, जो छायावाद के चार आधार स्तंभों में से एक माने जाते हैं, उनकी एक बहुत ही महत्वपूर्ण कविता प्रथम रश्मि पर बात की थी। उनके jivanparichay, उनके कृतित्व और उन्हें समय-समय पर अपने कृतित्व के चलते जो साहित्यिक सम्मान प्राप्त हुए उनको भी हमने अच्छी तरह से जाना था। आज के सत्र में हम सुमित्रानन्दन पन्त की एक दूसरी कविता परिवर्तन, जो कि एक लंबी कविता है और बहुत ही महत्वपूर्ण कविता है, उस पर बातचीत करने वाले हैं और ये कविता नेट के पाठ्यक्रम में प्रस्तावित है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र। सबसे पहले परिवर्तन कविता के विषय में कुछ एक चीजें हमें जाननी बहुत जरूरी है दोस्तों। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि ये, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि ये एक लंबी कविता है और ये कविता स्वयं कवि के द्वारा 31 पद्यों में विभाजित की गई है। कितने पद्यों में? 31 पद्यों में विभाजित की गई है। इस बात को आप भूलेंगे नहीं। दूसरी बात, ये कविता 1924 में रची गई। तीसरी बात, ये कविता कौन से संग्रह में है? ये कविता पल्लव नामक सुमित्रानन्दन पन्त के काव्य संग्रह में संकलित है, जिसकी भूमिका को क्या कहा जाता है? जिसकी भूमिका को छायावाद का मैनिफेस्टो कह करके पुकारा जाता है। पिछले सत्र में हमने इस पर चर्चा की थी। विद्वानों ने इस कविता को एक ग्रैंड महाकाव्य कहा है। यदि प्रश्न पूछा जाए दोस्तों कि ग्रैंड महाकाव्य नाम से किस कविता को संबोधित किया जाता है, तो आपका उत्तर होना चाहिए सुमित्रानन्दन पन्त की परिवर्तन कविता। पंत जी के अनुसार ये पल्लव काल की प्रतिनिधि रचना है, यानी स्वयं सुमित्रानन्दन पन्त इस रचना को, इस लंबी परिवर्तन नामक कविता को छायावाद की यानी पल्लव काल की, पल्लव काल मतलब पल्लव काल यानी पल्लव कविता संग्रह के दौरान प्रकाशन के समय जो भी रचनाएं लिखी गईं, यानी पल्लव में संकलित जो भी उनकी कविताएं हैं, उनमें से एक प्रतिनिधि कविता वे मानते हैं अपनी स्वयं की परिवर्तन कविता को। इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे। प्रश्न पूछा जा सकता है कि पंत जी ने किस कृति को, किस रचना को, किस कविता को अपनी एक प्रतिनिधि रचना माना है या पल्लव काल की प्रतिनिधि रचना माना है, तो आपका उत्तर होना चाहिए परिवर्तन। आगे चलते हैं।
और एक और महत्वपूर्ण बात कि इसकी जो विषय वस्तु है वो है उसकी पृष्ठभूमि दार्शनिक है, यानी दार्शनिक पृष्ठभूमि पर रचित कविता है परिवर्तन। कविता में कवि ने परिवर्तन को जीवन और जगत का शाश्वत सत्य स्वीकार किया है। इस कविता में दोस्तों उन्होंने न केवल परिवर्तन के विनाशकारी विध्वंसकारी रूप की बात की है, बल्कि उसके सृजनकारी रूप को भी हमारे सामने रखा है, पाठकों के सामने रखा है। और इस बात से जो एक सार निकल करके आता है वो ये है कि कवि ये मानते हैं कि परिवर्तन जीवन और जगत का एक महत्वपूर्ण सत्य है। परिवर्तन के बिना जीवन स्थिर हो जाएगा, गतिहीन हो जाएगा, निष्क्रिय हो जाएगा और इसी प्रकार जिस प्रकार जीवन निष्क्रिय हो जाएगा उसी प्रकार यदि जगत में परिवर्तन ना हो तो जगत भी स्थिर और गतिहीन हो जाएगा। यही बात कहने की कोशिश की है यहाँ पंत जी ने इस कविता के माध्यम से। अगला बिंदु, परिवर्तन के सुंदर और सकारात्मक रूप के साथ कुरूप और विनाशकारी रूप का भी चित्रण किया गया है। ये बात मैं अभी आपको बता चुकी हूं। अगले बिंदु पर आते हैं। अब बात आती है परिवर्तन कविता के माध्यम से कवि ने हमें क्या संदेश दिया है। तो परिवर्तन कविता का संदेश है दोस्तों कि परिवर्तन जीवन का शाश्वत सत्य है। शाश्वत क्या होता है? शाश्वत वो होता है जिस सत्य को कभी किसी भी स्थिति में बदला नहीं जा सकता, वो शाश्वत सत्य होता है। हमेशा जो सत्य हो वही शाश्वत सत्य है। सत्य दो प्रकार के होते हैं कि एक सत्य वो जो समय के बाद परिवर्तित हो जाता है, समय के साथ साथ उसमें बदलाव आता है। एक सत्य वो जिसे हम अंग्रेजी में यूनिवर्सल ट्रुथ कहते हैं, वो शाश्वत सत्य कहलाता है। जगत में सब कुछ परिवर्तनशील है। पहला संदेश है कि परिवर्तन जीवन का शाश्वत सत्य है। दूसरा संदेश है कि जगत में ये जो कुछ भी हमें दिखाई देता है वो सब परिवर्तनशील है। दोस्तों, हम स्वयं देखते हैं कि हम बीज मिट्टी में बोते हैं, उसमें अंकुर फूटता है और अंकुर यदि में यदि परिवर्तन ही ना हो तो वो कैसे वृक्ष बनेगा? वृक्ष में यदि परिवर्तन ना हो तो उस पर कैसे कलियां आएंगी, कैसे पुष्प आएंगे, कैसे फल लगेंगे? ये बात बिना परिवर्तन के संभव ही नहीं। और यही कारण है, इस बात को आप हर सृष्टि के प्रत्येक तत्व पर लागू करके देख सकते हैं, जीवधारियों पर भी लागू करके देख सकते हैं। हम मनुष्य यदि हमारे हम में परिवर्तन ना आए तो हम अपने शैशव, अपने पैदा हुए नवजात शिशु वाले रूप में ही रहें। परिवर्तित होकर के हम बालक और फिर किशोर और फिर युवावस्था और फिर वृद्धावस्था की ओर अग्रसर हो ही नहीं और सब कुछ स्थिर हो जाएगा। तो उसी तरीके से कवि कहना चाहते हैं कि जगत में सब कुछ परिवर्तनशील है। परिवर्तन ही संसार के विकास का आधार है, जो मैंने अभी आपको बताया कि यदि परिवर्तन नहीं होगा तो गतिहीनता आ जाएगी, जीवन में भी जगत में भी निष्क्रियता आ जाएगी और ऐसी स्थिति में विकास संभव है ही नहीं।
क्योंकि यदि परिवर्तन होता है तभी विकास होता है। कोई भी काम हम शुरू करते हैं, बिल्कुल छोटे रूप में शुरू करते हैं, और यदि उसमें बदलाव ना आए तो वो विकसित नहीं होता। तो इसलिए विकास का आधार कवि ने क्या माना है? परिवर्तन को माना है। ये तीसरा संदेश है। चौथा संदेश है, संसार में सुख दुख जीवन के दो पहलू हैं तथा जीवन में दोनों का आना निश्चित है। यदि सुख है तो दुख का आना अवश्यम भावी है और दुख है तो सुख का आना अवश्यम भावी है। और यही बात दोस्तों गीता के दूसरे अध्याय में भी कही गई है। तो इसलिए ये इस पर एक तरह से हम गीता का, गीता दर्शन का प्रभाव मान सकते हैं। आगे चलते हैं। संसार में दीनता और दुर्बलता है। दीनता यानी असहाय स्थिति, गरीब, निर्धनता, और दुर्बलता यानी कमजोरी। कौन सी कमजोरी? शारीरिक दुर्बलता नहीं, बल्कि चेतना की दुर्बलता, आत्मा की दुर्बलता, मन की दुर्बलता। इसलिए यहाँ क्या है? दया, क्षमा और प्यार जैसी अद्भुत भावनाएं हैं। यदि इस संसार में कोई गरीब ही ना हो, यदि इस संसार में कोई दुखी ही ना हो, यदि इस संसार में कोई असहाय ही ना हो, तो संभवतः हमारे मन में दया का भाव, क्षमा का भाव, प्यार का भाव उत्पन्न ही नहीं होगा। तो कवि यही कहना चाहते हैं कि क्योंकि इस संसार में दीनता और दुर्बलता जैसी स्थितियां हैं, यही कारण है कि हम मनुष्यों के हृदय में दया, क्षमा और प्रेम जैसे सुंदर भाव भी विद्यमान हैं, क्योंकि यही भाव एक मनुष्य को दूसरे मनुष्य से आत्मिक स्तर पर जोड़ते हैं। अगला बिंदु, जगत की परिवर्तनशीलता के कारण ही आज का दुख कल का आनंद बन जाता है। यानी कवि कहना चाहते हैं कि यदि आज दुख है तो उस दुख की नींव पर ही कल के सुख का, कल के आनंद का, कल कल के हर्ष और उल्लास का सुंदर भवन स्थापित होगा। जीवन और मृत्यु इसी परिवर्तन के दो पहलू हैं। ये अगला बिंदु है, यानी यदि जीवन है तो मृत्यु भी अवश्यम भावी है। जीवन का अर्थ है जगत का निरंतर विकसित होना और मृत्यु का अर्थ है गति तथा क्रम का नष्ट हो जाना। कैसे? जैसे हम जीवन में होते हैं, जैसे ही कोई बालक जन्म लेता है, दोस्तों मैंने अभी आपको बताया कि शैशवावस्था से वो बचपन में आता है, बचपन से वो किशोरावस्था में जाता है, किशोरावस्था से वो यौवन में आता है और यौवन से वृद्धावस्था में और उसके बाद मृत्यु को प्राप्त होता है। यानी जीवन का मतलब है जगत का यानी निरंतर विकासमान होना। लेकिन जब वो व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त हो जाता है तो उसकी गति, उसकी सक्रियता, उसका ये जो विकासशील होने का जो क्रम है वो समाप्त हो जाता है। यानी सृजन और विकास की प्रक्रिया का अंत हुआ और किस रूप में हुआ? विनाश के रूप में हुआ, मृत्यु के रूप में हुआ।
अब बात आती है परिवर्तन कविता के माध्यम से, क्योंकि दोस्तों बहुत लंबी कविता है ये, तो इसलिए इसके चयनित अंशों पर ही हम बात करेंगे, लेकिन पूरी कविता के सार को हम अच्छी तरह से समझ लेंगे। तो पहले परिवर्तन कविता का सार और उसके बाद कुछ महत्वपूर्ण चयनित अंशों को व्याख्या सहित समझेंगे जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। तो सबसे पहला बिंदु, कवि सृष्टि के प्रारंभ में विद्यमान प्राकृतिक सौंदर्य का स्मरण करते हैं, यानी कवि याद करते हैं कि जब सृष्टि का शुभारंभ हुआ था उस समय सब कुछ कितना सुंदर था, जबकि प्रकृति सौंदर्य में तनिक भी कृत्रिमता नहीं थी, यानी बनावटीपन नहीं था। कब? जब सृष्टि प्रारंभ हुई, कवि कहना चाहते हैं कि उस समय कोई भी बनावटीपन प्रकृति के सौंदर्य में नहीं था, जो कुछ भी था वो प्राकृतिक था, स्वाभाविक था, प्रकृति जन्य था। और क्या नहीं था? एक तो कृत्रिमता नहीं थी सौंदर्य में, दूसरी बात दुख नहीं था और दीनता नहीं थी, असहायता की भावना नहीं थी, सभी आनंद पूर्वक अपना जीवन व्यतीत करते थे। पुरातन ऐश्वर्य को, पुरातन का अर्थ होता है पुराना, पुराना ये जो वैभवशाली युग था, जबकि गरीबी जैसी स्थितियां थी ही नहीं, केवल सौंदर्य ही जीवन का अंग था, तो उस स्थिति को याद कर कवि प्रकृति के परिवर्तित रूप की बात करते हैं कि क्या, किस प्रकार सृष्टि के प्रारंभ से लेकर आज तक प्रकृति के रूप में निरंतर बदलाव होते रहे हैं, परिवर्तन आते रहे हैं। और यही कारण है कि इस परिवर्तन के कारण आज जबकि प्रकृति का के रूप पर कृत्रिमता छा गई है, बनावटीपन छा गया है, तो कवि को बसंत के ऋतु में भी वातावरण में जो सुंदरता, जो सुगंध पुष्पों की विद्यमान होती है, वो सूनी सुगंध से युक्त है हवा, लेकिन फिर भी वो हवा उन्हें कैसी प्रतीत होती है? सूनी सांसों के समान प्रतीत होती है। क्यों? क्योंकि उसमें वो कृत्रिमता है, उसमें स्वाभाविकता नहीं है, उसमें वो जीवंतता नहीं है जो सृष्टि के प्रारंभ में प्रकृति में विद्यमान थी। दूसरा बिंदु, कवि को संसार मिथ्या प्रतीत होता है जब वो देखता है कि जो चीज उत्पन्न होती है, जो वस्तु उत्पन्न होती है, जो व्यक्ति उत्पन्न होता है, जो जीव जीवित प्राणी सजीव उत्पन्न होता है, वो एक दिन मृत्यु को अवश्य प्राप्त होता है। यानी पत्ता उगता है और वो झड़ करके समाप्त हो जाता है, मिट्टी में मिल जाता है। तो ये सारी परिवर्तन की प्रक्रियाओं को देखकर कवि सोचने पर विवश हो जाते हैं और उन्हें लगता है कि ये संसार मिथ्या है, मिथ्या यानी झूठ है, झूठ यानी सारहीन है, इसमें कोई सार तत्व नहीं है। क्यों? क्योंकि यह प्रतिक्षण परिवर्तनशील है, हर क्षण इस संसार में परिवर्तन होता है और इस परिवर्तन के कारण कवि को एकाएक ये विचार मन में आता है कि ये संसार मिथ्या है, झूठ है।
कवि बचपन के कोमल शरीर को वृद्ध होते देख परिवर्तन का अनुभव करते हैं। अब प्रकृति के कण कण में, इस संसार के, प्रकृति नहीं कहना चाहिए बल्कि संसार के कण कण में, संसार की प्रत्येक वस्तु को देखकर वो उसमें हो रहे परिवर्तन को अनुभव करते हैं। और जब वो देखते हैं कि एक बच्चा किस प्रकार किशोरावस्था से युवावस्था और फिर वृद्धावस्था की ओर आता है और मृत्यु को प्राप्त होता है, तो वो इस प्रकार के बचपन के कोमल शरीर में जो परिवर्तन समय के साथ आ रहा है उसे देखकर भी इस परिवर्तन को अनुभव करते हैं। आगे चलें। कवि सुख दुख, आशा निराशा, उत्थान पतन को भी परिवर्तन के रूप में ही देखते हैं। यानी जैसा कि हम सभी जानते हैं दोस्तों कि जीवन में सुख है तो दुख भी है, आशा है तो निराशा भी है। उत्थान अगर कोई चीज ऊपर उठती है, विकसित होती है, तो एक न एक दिन उसका पतन अवश्यम भावी है। ये विपरीत स्थितियों में ही संसार विकासमान होता है, जीवन विकासमान होता है। जब ये स्थितियां कवि महसूस करते हैं तो वे संकेत करते हैं इनके माध्यम से कि ये भी एक परिवर्तन का अंग है। लेकिन साथ ही हमें ये भी जान लेना चाहिए कि सुख के बाद दुख और दुख के बाद सुख का आना प्रकृति में परिवर्तन का संकेत है, क्योंकि जीवन और जगत में कोई भी वस्तु, कोई भी स्थिति हमेशा एक जैसी रहती ही नहीं, यानी परिवर्तन प्रकृति का नियम है। अगले बिंदु पर आते हैं। कवि कहते हैं कि एक ओर जन्म का हर्षोल्लास गूंजता है और दूसरी ओर मृत्यु का हाहाकार सुनाई देता है, अर्थात यह जगत परस्पर विरोधी एवं परिवर्तनशील स्थितियों के मध्य ही विकसित होता है। इस बात को आप अच्छी तरह से समझ लेंगे। ये इसी बात पर बार-बार अलग-अलग तरीकों से बल देने का की कोशिश कर रहे हैं कवि पंत। वे कह रहे हैं कि जहां एक और एक परिवार में, एक घर में बच्चा जन्म लेता है, खुशियां मनाई जाती हैं, खुशियों मंगल गीत गाए जाते हैं, लेकिन दूसरी ओर पास के ही किसी घर में मृत्यु होती है, जीवन का अंत होता है और वहां पर करुण क्रंदन सुनाई देता है, हाहाकार सुनाई देता है, चीत्कार सुनाई देती है। तो ये जो दो विपरीत स्थितियां हैं, ये विपरीत स्थितियां प्रत्येक प्रकृति के कण कण में, जीवन के हर कदम पर हमें दिखाई देती हैं। क्यों क्यों दिखाई देती हैं? क्योंकि जीवन और जगत का विकास परस्पर विरोधी स्थितियों के मध्य से ही विकसित होकर आगे बढ़ता है। जिस प्रकार रात्रि के बाद दिन का आना, दिन के बाद फिर से रात्रि का आना हम हमें आनंद प्रदान करता है, उल्लास प्रदान करता है और ये बताता है कि समय बीत रहा है, समय विकसित हो रहा है, समय आगे बढ़ रहा है। उसी तरह से ये परस्पर विरोधी स्थितियां भी हमें समय की, जीवन की, जगत की विकासशीलता की ओर संकेत करती प्रतीत होती हैं। आगे चलें।
कविता के छठे भाग में, जैसा कि मैंने आपको बताया दोस्तों कि 31 भाग हैं कविता के। कविता के छठे भाग में कवि परिवर्तन को क्या कहकर संबोधित करते हैं? निष्ठुर परिवर्तन कहकर संबोधित करते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं ये, और प्रश्न पूछा जा सकता है कि कवि ने परिवर्तन को निष्ठुर परिवर्तन क्यों कहा है। इसकी चर्चा जब हम इससे संबंधित अंश पर बात करेंगे तब हम करेंगे। तो कवि कविता के छठे भाग में कवि परिवर्तन को निष्ठुर परिवर्तन कहकर संबोधित करते हैं और कहते हैं कि हे परिवर्तन, तुम्हारा ही तांडव अर्थात विनाशकारी नृत्य सृष्टि में सर्वत्र दिखाई देता है। अब यहाँ कवि परिवर्तन के कौन से पक्ष की ओर बात कर, कौन से पक्ष की बात कर रहे हैं? विध्वंसकारी पक्ष की बात कर रहे हैं, विनाशशील पक्ष की बात कर रहे हैं, जबकि परिवर्तन के कारण संसार में विनाश की लीलाएँ हमें चारों चारों ओर दिखाई देने लगती हैं और उस विनाशकारी कार्य को वे क्या कह रहे हैं? तांडव कह रहे हैं। तांडव क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि ऐसा माना जाता है कि भगवान कृष्ण जब क्रोध, भगवान शिव, कृष्ण नहीं शिव, भगवान शिव जब क्रोध में होते हैं और क्रोध के कारण उनका तीसरा नेत्र खुलता है, तब वे क्रोधावेश में आकर तांडव नृत्य करते हैं, जो इस बात का सूचक है कि विनाश होने वाला है, प्रकृति नष्ट होने वाली है, प्रलय आने वाली है। यही कारण है कि परिवर्तन की विनाश लीला को देखकर भी कवि उसे तांडव कहकर के संबोधित कर रहे हैं और इस तांडव का हम सांकेतिक अर्थ ग्रहण करेंगे, जो हुआ विनाशकारी नृत्य। अगले बिंदु पर आते हैं। कवि को जगत के सभी करुण दृश्यों और उत्थान पतन में परिवर्तन का चक्र दिखाई देता है, अतः वे परिवर्तन को सहस्त्र फन वाले वासुकी नाग के समान बताते हैं। वासुकी एक नाग होता है, एक सांप होता है, जिसके सहस्त्र यानी सैकड़ों फन होते हैं और बहुत ही भयंकर होता है। तो कवि ने परिवर्तन की जो तुलना की है वो किससे की है? सहस्त्र फन वाले वासुकी नाग से की है। इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे। अगला बिंदु, कवि मृत्यु को परिवर्तन के विष भरे दांतों के समान और कल्पांतर को परिवर्तन के वस्त्र के समान, विश्व को उसकी आवासीय गुफा और दिशाओं को उसके वक्र कुंडल के समान चित्रित करते हैं। आगे चलें। कवि ने परिवर्तन को सृष्टि को पीड़ित, मर्दित, मर्दित मतलब कुचलना, मसलना, दमन करना, खंडित करने वाला, अमंगलकारी और निरंकुश बताया है। यानी किन किन विशेषणों से विभूषित किया है कवि ने परिवर्तन को, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। कवि ने आग, बाढ़, भूकंप को परिवर्तन का सैन्य दल कहा है। किस किस को कवि ने परिवर्तन का सैन्य दल कहा है? आग को, बाढ़ को, भूकंप को परिवर्तन का सैन्य दल कहा है। आगे चलें।
कवि कहते हैं कि ओ परिवर्तन, तुम्हारा एक कटाक्ष, यानी कटाक्ष का अर्थ क्या होता है? एक तो होती है मधुर दृष्टि, प्यार भरी दृष्टि, और एक होती है तिरछी तीखी दृष्टि। तीखी दृष्टि को कटाक्ष कहा जाता है। कटाक्ष संपूर्ण सृष्टि में प्रलय उत्पन्न कर देता है, यानी जब तुम टेढ़ी नजर से किसी को भी देखते हो, किसी भी वस्तु को, तो वो सृष्टि में प्रलय प्रलयंकारी दृश्य, विनाश का, विनाशकारी दृश्य उत्पन्न हो जाता है और एक प्रकार से युद्ध सा सृष्टि में प्रारंभ हो जाता है, जिससे गगनचुंबी इमारतें, और ये जो युद्ध सा छिड़ जाता है उससे का परिणाम क्या होता है? उसका परिणाम होता है कि गगनचुंबी इमारतें, यानी बहुत ऊंची ऊंची मजबूत इमारतें और बड़े-बड़े साम्राज्य सब भूमि में मिल जाते हैं, मिट्टी में मिल जाते हैं, धराशायी हो जाते हैं, यानी नष्ट हो जाते हैं। तुम्हारे एक रोमांच पर, यानी तुम्हारे एक हल्के से इशारे पर दिशाएं कांप जाती हैं, पक्षीगण भयभीत होकर पृथ्वी पर गिर पड़ते हैं, सागर में फेन युक्त ऊंची ऊंची लहरें उठने लगती हैं, जो सौ फन वाले सर्प के समान, और दिशाएं कैसी हो जाती हैं? पिंजरे में बंद गजराज के समान तुम्हारे इशारों पर नृत्य करती प्रतीत होती है। कुल मिलाकर इन पंक्तियों का भावार्थ यह है कि परिवर्तन संपूर्ण सृष्टि को, संपूर्ण प्रकृति को अपने नियंत्रण में रखता है। वो केवल परिवर्तन, विनाशकारी जो परिवर्तन है, उन्हें सजीव पर ही नहीं आजमाता, बल्कि उसके कारण चारों दिशाएं, दसों दिशाएं, आकाश, पाताल, भूमि और भूमि पर स्थित सभी वस्तुएं कंपायमान और नष्ट होने लगती हैं। आगे चलें। आकाश भयंकर वेग से चलने वाली वायु से आहत होकर, यानी जब बदलाव, भयंकर परिवर्तन आता है तो क्या होता है? आकाश जो कि हमेशा स्थिर है, शून्य कहते हैं जिसे हम, जिसे हम, जहां हम ब्रह्म का, परमात्मा का आवास मानते हैं, उस आकाश में भी तेज हवाएं, तूफानी हवाएं चलने लगती हैं और उनसे आहत होकर वो आकाश भयंकर गर्जना करने लगता है, गड़गड़ाहट की आवाज करने लगता है। कवि पंत ने लतिका के मानवीकरण के द्वारा, लतिका एक बेल है जो अभी पुष्पित और कुसुमित होनी शुरू हुई है, उसमें नए नए पत्ते आए हैं, कुछ कलियां आई हैं, उसके मानवीकरण के द्वारा परिवर्तन की विनाश लीला का मर्म स्पर्शी चित्रण प्रस्तुत किया है। आगे चलें। कवि ने कहा है कि परिवर्तन की विनाश लीला के बाद इस पृथ्वी पर सवेरा, जब परिवर्तन की का विनाश हो जाता है तो परिवर्तन के बाद जब सवेरा होता है, प्रातः काल होता है, सूर्योदय होता है, उषा काल आता है, तो वो उषा काल कैसा प्रतीत होता है? रक्त रंजित प्रतीत होता है, यानी खून से सना हुआ। क्यों? क्योंकि उससे कुछ समय पहले, उस से पहले जो रात्रि बीती, उस रात्रि के दौरान भयंकर विनाश लीला परिवर्तन के कारण हुई, जिसमें अनेक सजीव मृत्यु को प्राप्त हो गए, नष्ट हो गए, उनका पूरी तरह से नाश हो गया। तो इसलिए कवि उस सवेरे को रक्त रंजित कहते हैं और संध्या चिता की अग्नि के समान प्रतीत होती है। और आप सभी जानते हैं कि जिस किसी की भी मृत्यु होती है उसे चिता को समर्पित करने की परंपरा है हिंदू संस्कृति में, तो उसी की ओर संकेत कर रहे हैं कवि पंत। कहते हैं कि जब संध्या की लालिमा आकाश में छा जाती है तो वो लालिमा हृदय को आनंदित नहीं करती, प्रकृति को सुंदर नहीं बता बनाती, बल्कि चिता की अग्नि के समान भयंकर और विनाशकारी प्रतीत होती है। आकाश में जो ठंडी हवा चलती है तो सामान्य दिनों में तो हम उस ठंडी हवा से आनंदित होते हैं, लेकिन जब इस विनाश लीला के बाद आकाश में ठंडी हवा चलती है तो ऐसा लगता है मानो ये सारा संसार परिवर्तन की विनाश लीला के बाद दुख से भरकर लंबी लंबी साँसें ले रहा है। जगत में सुख सरसों के फूल और दुख सुमेरु पर्वत के समान है। इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है सरसों का जो फूल होता है उसका जीवन बहुत कम होता है, इसलिए सुख को सरसों का फूल यानी सुख के का क्षण, सुख के जो क्षण हैं वो कम है। लेकिन दुख सुमेरु पर्वत, सुमेरु यानी बहुत ऊँचा एक पर्वत है जो हमेशा रहता है, न जाने कितने वर्षों से निरंतर विद्यमान है, तो दुख हमेशा जीवन का अंग बना रहता है। इसका अभिप्राय, इसकी व्यंजना ये है। आगे चलें। कवि ने इस जगत को कंकाल, कंकाल क्यों कहा है? कंकाल होता है ढांचा, आप सभी जानते हैं, हड्डियों के ढांचे को कंकाल कहते हैं, जिस पर रक्त, मांस, मज्जा, त्वचा कुछ भी नहीं है, उसे कंकाल कहा जाता है। तो जगत को कंकाल कहने का अर्थ है कि संसार पूरी तरह से खोखला है, सारहीन है, मिथ्या है, इसका कोई भी इसके अंदर सार तत्व है ही नहीं। कवि कहते हैं कि इस जगत के वन में पीड़ित होकर चीखना व्यर्थ है, क्योंकि शांति और सुख संसार में नहीं अपितु संसार के उस पार हैं। जैसे ही कवि इस बिंदु पर आते हैं कविता में, जब वे बात करते हैं कि इस संसार में केवल और केवल दुख है, पीड़ा है, विनाश है, सुख आनंद है ही नहीं, और कहाँ है आनंद? इस संसार के पार है, यानी परमात्मा के पास है, यानी मुक्ति के बाद आनंद की प्राप्ति व्यक्ति को हो सकती है। जहाँ वो इस बात की ओर संकेत करते हैं, वहीं से कविता की दार्शनिक पृष्ठभूमि अभिव्यक्त होने लगती है। इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। इसलिए परिवर्तन कविता को दार्शनिक पृष्ठभूमि पर रचित कविता कहा जाता है। आगे चलें। परिवर्तन के माध्यम से ईश्वर के सृष्टि के कण कण में व्याप्त होने की ओर संकेत किया गया है। और जहाँ से दार्शनिक पृष्ठभूमि शुरू होती है कविता की, कवि कहते हैं कि सृष्टि के कण कण में ईश्वर का वास है और सृजन और संहार एक दूसरे के पूरक हैं।
जब सृजन होता है यानी निर्माण होता है, रचना होती है, तो संहार भी अवश्यंभावी है, क्योंकि संहार नहीं होगा, नाश नहीं होगा, तो पुनः सृजन की संभावनाएं ही उत्पन्न नहीं होंगी। यानी कवि का मानना है कि सृजन और संहार परस्पर एक दूसरे के पूरक हैं, जो संसार को पूर्णता प्रदान करते हैं, सृष्टि को पूर्णता प्रदान करते हैं, जगत को पूर्णता प्रदान करते हैं। कवि ने कहा है कि जो मृत्यु रूपी रात्रि प्राणी के नेत्र बंद करती है, वही प्रातःकाल होने पर नवजीवन के रूप में नेत्र खोल भी देती है। यानी जिस जो शक्ति मृत्यु जैसे हृदय विदारक दृश्य उत्पन्न करती है, यानी एक जीवन का अंत करती है, वही शक्ति एक नए जीवन का उदय भी करती है। अभिप्राय क्या है? अभिप्राय ये है कि मृत्यु और जीवन, जन्म दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, यानी इनके द्वारा ही संसार विकसित होता है। जैसा कि हमने शुरू में ही जान लिया था कि परस्पर विरोधी स्थितियों के बीच से ही ये संसार, ये सृष्टि, ये जगत विकासमान होता है। आगे चलें। कवि पंत ने परिवर्तन को विश्वव्यापी, क्योंकि ये परिवर्तन केवल भारत की सीमाओं में है या राजस्थान की सीमाओं में है, ऐसा नहीं है, बल्कि संपूर्ण विश्व में ये परिवर्तन व्याप्त है, तो इसलिए इसे विश्व विश्वव्यापी कहा है। अकूल, अकूल का अर्थ है जिसका किनारा नहीं है। कूल का अर्थ होता है किनारा, लेकिन अकूल कहा है जिसका किनारा नहीं है। जिसका किनारा न होने का मतलब क्या है? जिसका किनारा न होने का अभिप्राय है कि जिसकी कोई सीमा नहीं है, अपार है, यानी जिसकी गहराई को नापा नहीं जा सकता, जिसका पार पाया नहीं जा सकता। विपुलाकार है यानी विशाल आकार का है, अनिर्वचनीय है यानी वचनों के द्वारा जिसे अभिव्यक्त नहीं किया जा सकता। परिवर्तन एक ऐसी विश्वव्यापी स्थिति है जिसे हम कितना भी अपने भावों के द्वारा, अपने शब्दों के द्वारा अभिव्यक्त करें, अपनी वाणी के द्वारा अभिव्यक्त करें, फिर भी उसके पूर्ण स्वरूप को अभिव्यक्त करना हमारे लिए संभव नहीं है। इसलिए कवि ने इसे अनिर्वचनीय कहा है। और इंद्रजाल के समान मायावी है। इंद्रजाल यानी इंद्रियों पर एक ऐसा, पुराने समय में दोस्तों इंद्रजाल एक जादू हुआ करता था जिसमें इंद्रियों को इस प्रकार अपने जाल में ले लिया करते थे जादूगर कि वे जो दिखाना चाहते थे वही उन्हें दिखाई देता था। और परिवर्तन भी यदि विनाश का दृश्य दिखाना चाहता है तो लोगों को विनाश के दृश्य ही दिखाई देते हैं। यदि सुनहरा दृश्य दिखाना चाहता है, सुंदर दृश्य दिखाना चाहता है तो वो सुंदर दृश्य भी दिखाई देते हैं। लेकिन जिस प्रकार माया यानी जादू का समय हमेशा के लिए नहीं रहता, उसी तरह से इंद्रजाल भी हमेशा के लिए नहीं रहता। उसी तरह से जो स्थितियां हैं, आनंद के पल हैं या दुख के पल हैं, वे भी हमेशा एक जैसे नहीं रहते। इसलिए कभी उसे इंद्रजाल के समान मायावी बताते हैं, क्योंकि वे क्षणिक हैं, कुछ निश्चित समय तक ही रहने वाले हैं, सदैव रहने वाले नहीं हैं।
कवि ने विश्व को शिक्षा स्थल, शिक्षा स्थल क्यों कहा है? इसलिए क्योंकि हम प्रकृति से भी बहुत सारी चीजें सीखते हैं, प्रकृति के विभिन्न उपादान हमें चीजें बहुत सारी शिक्षाएं देते हैं, इसलिए शिक्षा का स्थल कहा है। प्रकृति को सुंदर नर्तकी के समान बताया है और परिवर्तन को नश्वर यानी नाश करने वाला और सूत्रधार यानी संपूर्ण सृष्टि के शक्ति को, केंद्र को अपने हाथ में धारण करने वाला कह करके पुकारा है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि कवि पंत ने परिवर्तन कविता में सूत्रधर किसे कहा है, तो परिवर्तन को सूत्रधर कहा है। कवि ने परिवर्तन को ही सृष्टि का नियंता यानी संपूर्ण सृष्टि का नियंत्रण करने वाला और समस्त कार्य व्यापार का संचालक बताया है, जिसमें निराकार, साकार, जीवन और मृत्यु सब व्याप्त हैं। यानी सारी स्थितियों का नियंत्रण कवि के अनुसार यदि किसी के पास है तो वो है परिवर्तन। अंत में कवि परिवर्तन को चिरंतन यानी कभी न समाप्त होने वाला, विवर्तन यानी इस संसार में चक्र लगा, चक्कर लगाने वाला, और विवर्तहीन, विवर्तन चक्कर भी लगाता है और चक्करों से युक्त रहित भी है। क्यों? क्योंकि ये संसार परस्पर विरोधी स्थितियों के बीच विकसित होता है, ये कहकर के संबोधित किया है। आगे चलते हैं। तो दोस्तों ये हुआ हमारा आज का सत्र, जिसमें हमने सुमित्रानन्दन पन्त के द्वारा रचित परिवर्तन कविता की विषय वस्तु को, उसके मूल भाव को अच्छी तरह से समझा और ये जाना कि परिवर्तन कविता के माध्यम से कवि हम पाठकों को क्या-क्या संदेश देना चाहते हैं। अगले सत्र का बेसब्री से इंतजार कीजिए, क्योंकि अगले सत्र में हम पढ़ने वाले हैं परिवर्तन कविता के चयनित अंशों की व्याख्या। तब तक के लिए।